नमस्कार्वी दिरतिमीत्रो फरिवार आपसर्वेनों हर्दिक स्वागत छे आपने जोहिए छी ए प्रक्रण नंबर एक सुचक आंक अगावना लेक्चर मां आपड़े सुचकांक नी अलगलग व्याखिया जोई जे मां सापेक्स फेरफर सुचकांक भावनों सुचकांक जित्थानों सुचकांक अने सामान्य सुचकांक नी आपड़े वाद करी हवे बे माक्स नों एक अगत्य नों प्रश्न छे सुचकांकना लख्ष्ण बे माक्स नों आएमपी प्रश्न कई शकाई तो सुचकांकना आपड़े जोई ए तो तोटल Regs लक्षण छे तो बे माक्स मा पुछाए तो छ माथी आपड़े चार माक्स माठे चार मूद्दा मीनिमं लखवाना थाई छे तो फेल्ल मुद्धो छे कि ते 4 राशी मा थता टका वारी फेरफार दर्शावतू साप एक्ष माप छए अपड़े यो है कि अगाव ना लेक्चर मा अपड़े जो Himself फेरकष फर जोई ङरल चल राशी मा थता टक्का वारी फेरफार दर्शावतु एक साप एक्ष माप छे अवे साप एक्ष माप होई तो अपड़े धोरण अग्यार मा सीखेला के ते एकम थी मुक्त होई बराबर छे शुकाम एकम थी मुखत हुए तोके साप एक्स माप छे तेमा अंशमाने छेद मा सेम राशी आवे तो एकम उडी जाई तो एकम रहीत माप थे बराबर एटला माटे सुचा कांग छे एकम थी मुखत माप छे नेक्स्ट, मुद्धा नमबर त्रण के ते एक तुलनात्मक माप छे, तुलनात्मक एटले के सर्खामनी दर्शावतु माप, क्यम के आपने या बे अलग-अलग समयनी वस्तुनी कीमत माँ आपने सर्खामनी करिये छे, एटला माटे तुलनात्मक माप थाशे, बिजु, ते बिफिन्नसमय नी परिस्थीती नी टकावारी गुनत्तर द्वारा सरखामणी करे fracture बिन्न समयनी आपड़े शुकरवानी होई छे सर्खामनी करवानी होई छे सपोस के त्रण अलग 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 वर्ष छे बेहजार पंदर, बेहजार चुच्या कांग द्वार आपड़े सर्खामनी करी शक्ये छे पंदर शोल माँ आने 16-70 माँ थेलो फेर फार छे यह बन्ने मां तफावत केटलो छे अथ वाथ वधारों घटाडों केटलो थेलो छे इनानें अलग अलग समाई नी परिस्तिती छे यह नी सर्खामनें करे छे ते एक सरे राश माँ छे आपने लास्ट लेक्चर मां छेला टोपिक मां जोयू मध्याक शब्दों मां आपने ते थी ते सरे राशना बधा लक्षन दर आवे छे, सिंपल वस्तु छे करे सरे राश होई तो सरे राशना बधा लक्षन दर आवे छे, ते एक भारित सरे राश छे, हवे आपने 11 मा धोरण मा जोयेला भारित मध्यक, तो भारित मध्यक छे ए सुचाकांक ना ज लक्षन दर आ आवे छे इवन आपने आ प्रक्रण मां भारित मध्यक नी रित्नों उप्योक करीने पन सुचकां गणवानों आउशे बराबर तो ये जहरे आपने आउशे त्यारे फरीवार याद करी शुके भारित सरेराश्या माटे केवामा आवे छे हवे विद्यारती मित्रों वाद करी आपड़े तो आपड़े अगव सुत्र मां आई बराबर सुत्र लखेलो तो आई बराबर P1 अपोन P0 मल्टिप्लाइ बाइ 100 तो आप P1 अने P0 चे तेमा आपड़े P1 मांटे शब्दव आपरे लोहतो चालू अने P0 मांटे आपड़े ए तो P0 ने कईशू आपणे आधार वर्ष नी कीमत औने P1 ने कईशू चालू वर्ष नी कीमत तो हवे आधार वर्ष छे ए नी औने चालू वर्ष नी आपणे व्याखिया जोई ये तो आधार वर्ष नी व्याखिया केक में आप्रमाणे लखेली छे के जारे कोई वस्तुनी कीमत मा थता फेरफार कोई वस्तुनी कीमत मा फेरफार थाएचे 2015 अना 2016 अपड़ ध्यान मा लेए तो ए फेरफार भुदकाड ना कोई निस्चीत वर्ष नी कीमत साथे सर्खावा मा आवे तो ते निस्चीत वर्ष ने आधार वर्ष कई एचे सपोस के आपड़ एक आपड़े उदारन लिदू तुझे चाहाखांड वाड़ू तेमा जो ये व्याख्या समत्थ जाइए के वस्तुनी कीमत मा थता फेरफार तो खांड मा फेरफार थाएचे थे 30 थी 35 तो ये फेर्फार चे नी शर्खामणी आप्णे यह कर ये ति 25 सनिय पन कर ये सर्खामणी कोनी साथ है करूये थी तो के भुतकाड ना कोई निस्चित वर्ष नी किमत तो भुतकालनु निस्चीत वर्ष अटले 2015 नू वर्ष तो 2015 ना वर्ष ने आपड़े जे सर्खामणी करी छे तो 2015 ना वर्ष ने आपड़े कई शू आधार वर्ष आधार वर्ष हम्मेशा चालू वर्ष अशे तेना करता जूना समय नू अशे सपोज के आपणे कोई एक वर्ष 2017 लईये छी ए तो 2017 नी सर्खामणी अगावना वर्ष मा करवा मा आवे 16 नू होई एथवा 15 नू होई कोई पण 2020 पिलानू कोई पण वर्ष ए आधार वर्ष कीumaई ए ए आधार वर्ष आपड़े दाखला मा लेवानू की दलू होई छे बराबर तो जी भूदकालनु वर्ष झे고 नि निस्छीत वर्ष लुए आदार वर्ष थसे अवर वाद करे चालु वर्ष अधार वर्ष ने अपड़े इंगलिश मा कैश्व बेज येर अने चालु वर्ष ने प्रवर्त्मान वर्ष पन केहेवाई तो चालू वर्ष नू शुन थशे तके वस्तुना जे वर्ष ना भाव ने ते वस्तुना आधार वर्ष ना भाव साथे सर्खावामा आवे छे तो ते वर्ष ने चालू वर्ष है थवा प्रवर्तमान वर्ष कहे छे जे भाव ने आधार वर्ष नी साथे सर्खावामा आवे हती तो जे 2006 नो वर्ष छे ए वर्ष थशे आपणा माटे चालू वर्ष तो चालू वर्ष नूँ आपणे संगना लखिये तो चालू वर्ष नी संगना थशे पी वन अने आधार वर्ष नी संगना थशे पी ओ अथवा पी जीरो ब्राबर हवे आपने बदा शब्दों छे जाने लिदा केटला शब्दों जायने फरीवार रिकॉल करिये पेल आम पेलू तो के सापेक स्फेर फार पची बावनों सुचा कांग चत्थानों सुचा कांग स सामान्या सुचा कांग सुचा कांग ना लक्षणों जोया पची सुचा कांग नी गणत्री माटे आधार वर्ष अटलेशू चालू वर्ष अटलेशू तो के आधार वर्ष अटलेशू तो के आधार वर्ष अटले जूनू वर्ष ने चालू वर्ष अटले नूवर्ष सिं ना छेदमा पी जीरो गुणियां सो आसुचा कांगनों सुत्र छे तो पीवन अटले चालू वर्ष ची आपड़े दर एक वर्ष जेते होई लेई शक्या पण पी जीरो छे आधार वर्ष के वाई आधार वर्ष अटले के जुना पूराणा गम्मे तेटला वर्ष होई शक्य सपोज के हूँ 2020 मा त्यार वाद करूँ छू तो 2020 मा जहें मारा किम्मत छे एनी सर्खामनी भुद्काल ना कोई वर्ष मा करवा नी होई तो भुद्काल नू वर्ष काई हो लेवू 2021 अधार सतर सोड पंदर चावुद कोई पण वर्ष लाई शक्यू तो एप वर्ष नी पस गिनी रीतो रीत नंबर एक अचल आधार नी रीत रीत नंबर बे परमपरीत आधार नी रीत हवे अचल आधार नी रीत मा आने परमपरीत आधार नी रीत मा फरक्षू छे आपड़ सुत्र थी जोईए तो सुत्र नी साथे साथे आपड़े प्रकरण एक ना स्वाध्या ए કઈ રીતે ગણાય તો એનું સુત્ર છે આઈ બરાબર ચાલુ વર્ષની કિંમત છે દમાં આધાર વર્ષની કિંમત ગુણ્યા સો ચાલુ વર્ષની કિંમત ને આપણે પ 1 લેએ છીએ જે સુત્ર માઉપર દાર વર્ષની કિંમત છે એ આપણને રકમમત ગમે ત્યારે આપેલી હશે જારે આપણે અચલ આધારની રીતે સુચક આપણને આઉશે નેચ્ટ અયાં એક મહતુની વાત લખે લી છે કે આ રીતમાં આધાર વર્ષની કિંમત કોઈ ચોકસ વર આધાર વર્ષમાં 2018 કિંમત લખવાની થશે બરાબર એ દાખલા ગણી શૂટલ આપણને વિવસ્તિત આઇડ્યા આઉશે નેક્ષ્ટ છે પરંપરીત આધારની રીતે સૂચક આંખ તો પરંપરીત આધારની રીતે સૂચક આપણે જોઈએ તેમાં સૂત્ર છે આઈ બરાબર ચાલું વર્ષની કિંમત છેદમાં અગાવના વર્ષની કિંમત જો અહ્યાં શબદ ફ તો આ રીતમાં આધાર વર્ષની કિંમત બદલાતી રેશે આધાર વર્ષની કિંમત બદલાતી રેશે તો અહ્યાં છે દરેક કે દરેક વર્ષે ફીક્સ રેશે બરાબર દાખલો એક ગણી શૂટલ આપણને ઓટોમેટિક આઇડીયા આઉશે કે તે લેવાઈ તો નેક્સ એશનમાં આપણે સ્વાધ્યાઈ નંબર 1.1 માં આપણે જે દાખલા છે તેમાં અચલ આધાર કાં છે તેની આપણે ગણત્રી કરીશું